Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे कक्षा चार की रीडिंग अभियान हिंदी की कार्यपत्रिका संख्या बारह। कार्यपत्रिका का अर्थ होता है Worksheet और इसकी थीम है अपनी खूबी पहचानो। चलिए शुरू करते हैं Worksheet को हल करना। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। कहानियाँ बच्चों की कल्पना शक्ति का विकास करती है और सोचने, समझने व समस्याओं को हल करने की क्षमता भी बढ़ाती है। बच्चों, कहानियाँ हम सभी को पसंद होती हैं। कहानियाँ सुनने और पढ़ने से हमारे सोचने और समझने की शक्ति बढ़ती रहती है। अब नीचे एक चित्रात्मक कहानी दी गई है, हम उसको देखते हुए पढ़ते हैं। बहुत दूर एक पेड़ पर एक कौवा रहता था। उसे अपनी आवाज़ बिल्कुल पसंद नहीं थी। एक दिन अचानक उसे कोयल की आवाज़ सुनाई दी। उसने निश्चय किया कि वह कोयल से गाना सीखेगा। उसने पूछा, क्या आप मुझे गाना सिखाएंगी? कोयल के बार बार कुहू कुहू सिखाने पर भी कौवा काँव काँव ही करता रहा। तुम्हें गाना सिखाना मेरे बस की बात नहीं, यह कहकर कोयल चली गई। फिर कौवे ने सोचा, क्यों ना मैं मोर की तरह नाच गाना सीख लूं। फिर मोर ने अपने पंख फैलाए, पांव थिरकाए और नाचकर दिखाया, परंतु कौवे से वह भी नहीं हुआ। वह उदास हो गया कि ना तो वह गा सका ना ही नाच सीख सका। अब देखें कौवे ने आगे क्या किया। फिर कौवे को लगा कि चलो बढ़िया घोंसला बनाना ही सीख लिया जाए। उसने गौरैया के पास जाकर पूछा, आप अपने जैसा सुंदर घोंसला मुझे बनाना सिखाएंगी क्या? गौरैया ने साफ इनकार कर दिया। उसने कहा, तुम में मेरे जैसे घोंसला बनाने की लगन नहीं है। एक बार फिर कौवे को बहुत निराशा हुई। तभी नीचे के घर में उसे थोड़ा सा भोजन दिखाई दिया। वह तुरंत वहां जाकर कांव कांव करके अपने रिश्तेदारों को बुलाने लगा। सभी रिश्तेदारों ने मिलकर खाना खाया। उसने सोचा, क्या हुआ, मैं नाच गा या घोंसला नहीं बना सकता, लेकिन मैं अपने परिवार के साथ मिल बांटकर खा सकता हूँ और खुशी-खुशी अपने परिवार के साथ रह सकता हूँ और मुझे किसी के जैसा बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। बच्चों, अब इस कहानी को पढ़ने के बाद में देखिए हम प्रश्नोत्तर करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, बच्चों आपको कहानी कैसी लगी? मुझे यह कहानी बहुत अच्छी लगी। प्रश्न का दूसरा भाग देखिए, चलिए अब इस कहानी को कोई शीर्षक दीजिए। इस कहानी को मैंने एक शीर्षक दिया है, सभी में कुछ अच्छा होता है। प्रश्न दो देखिए, ऐसे पांच पक्षियों के नाम बताइए जो हमें दैनिक जीवन में दिखाई देते हैं। ऐसे पांच पक्षी जिसे हम अपने दैनिक जीवन में देख सकते हैं वो हैं कबूतर, कौवा, तोता, मोर और बत्तख।
प्रश्न तीन, बच्चों क्या आप किसी से कुछ सीखना चाहते हैं और क्यों? मैं उत्तर लिखूंगा, हाँ, मैं अपने शिक्षक से ड्राइंग सीखना चाहता हूँ क्योंकि मुझे ड्राइंग करना बहुत अच्छा लगता है। मेरे को ड्राइंग बनाना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं अपने टीचर से ड्राइंग सीखना चाहता हूँ। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये Worksheet खत्म होती है। अन्य विषयों की Worksheet के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।